A very good evening dear viewers of the channel Educare channel और आप सभी का मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत। मैं चंद्र प्रकाश Educare चैनल की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हम इस वीडियो के अंदर CBSE के जो एग्ज़ाम्स हुए थे उनके रिजल्ट्स की चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं कि कौन सी तारीख को एक्सपेक्टेड हमारे रिजल्ट्स हैं और पिछले साल जो है हमारे रिजल्ट्स कब आए थे, इस साल हमारी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं हमारे रिजल्ट्स की, तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, कमेंट करना मत भूलें और लाइक तो बनता ही है। तो अब ज़्यादा ना बात करते हुए हम सीधा ही CBSE की साइट पे चलते हैं। Central board of secondary education Bharatvarsh का ऑल इंडिया सेकेंडरी बोर्ड है ये हमारे। तो काफ़ी सारे स्कूलों के अंदर इसी बोर्ड को फॉलो किया जाता है और मैक्सिमम बच्चे जो है इसी बोर्ड से परीक्षा देते हैं। और जैसे कि आज हमारी दो तारीख है, आज हमारा लास्ट एग्ज़ाम था प्लस टू का और इसके बाद हमारे एग्ज़ाम्स क्लोज़ हो गए हैं। पन-, लगभग पंद्रह फरवरी से एग्ज़ाम स्टार्ट हुए थे, दसवीं के एग्ज़ाम्स पहले ख़त्म हो गए थे, लेकिन प्लस टू के एग्ज़ाम्स क्योंकि काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स होने के कारण लिस्ट ऑफ जो सब्जेक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा अधिक होने के कारण काफ़ी सारे दिन लग जाते हैं। तो लगभग आज हमारे दो अप्रैल को आज सारे एग्ज़ाम्स ख़त्म हो चुके हैं। मार्किंग का जो सिस्टम रहता है वो एग्ज़ाम्स के तुरंत बाद दस दिन बाद मार्किंग स्टार्ट हो जाती है और काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स की, जैसे कि इंग्लिश की, हमारे फिज़िक्स की, केमिस्ट्री की और फिज़िकल की, ये जो हमारी होम साइंस की, इनकी जो मार्किंग है वो लगभग ख़त्म हो चुकी है। और भी काफ़ी सब्जेक्ट्स हैं और अभी कुछ सब्जेक्ट्स की जिनके लास्ट में पेपर थे उनकी मार्किंग अभी स्टार्ट हुई है, कुछ बीच में चल रही है। तो इस तरीके से हमारे मार्किंग भी लगभग ये पंद्रह अप्रैल या बीस अप्रैल तक ख़त्म हो जाएगी। तो एक्सपेक्टेड डेट एग्ज़ाम्स की जो लगाई जा रही है, जैसे कि पिछले साल हमारे बारह मई के आसपास हमारे दसवीं और बारहवीं का रिज़ल्ट आ चुका आ गया था और इस बार भी हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं मई के सेकेंड वीक में हमारे रस, जो रिज़ल्ट्स हैं वो एक्सपेक्टेड हैं। और साइट इसी पे ही आप देखेंगे जहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो परिणाम लिखा हुआ है, तो यहाँ से आपको रिज़ल्ट्स मिल जाएंगे। जब रिज़ल्ट सेक्शन आएगा तो यहाँ से आपने CBSE के साइट से अपने रिज़ल्ट देखने, और जो डिजी लॉकर है, अगर आपने डिजी लॉकर बना रखा है तो रिज़ल्ट जो है डायरेक्ट आपके डिजी लॉकर के अंदर चले जाएंगे। तो जैसे जैसे आगे आगे रिपोर्ट्स आएंगी तो पेपर के रिजल्ट्स का रुझान आएगा कि किस तरीके के रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड है, जैसे जैसे न्यूज़ आएगी CBSE Board की तरफ से तो हम आपको सूचना देते रहेंगे। तो वीडियो को अब ज़्यादा ना लंबा करते हुए यहीं पर ही क्लोज़ करते हैं। अन्य वीडियो भी ज़रूर देखें और इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहें और एडमिशन्स के रिगार्डिंग जितने भी तमाम वीडियोस हैं वो इस चैनल के फोल्डर्स में हैं, उनको देखें और एडमिशन का लाभ उठाएं। धन्यवाद। शुभ रात्रि के साथ कल का दिन आपका मंगलमय हो।